आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज हमारे लिए है नेशनल और इंटरनेशनल current affairs डे, यानी कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी समसामयिकी हमारे लिए महत्वपूर्ण है, हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, उनको आज हम डील करने वाले हैं। और इसका जो टाइम फ्रेम रहेगा ये रहेगा आपका जुलाई महीने के दूसरे हफ्ते में हुई वे सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी। और यही आपको this week के रूप में आप लोगों को, आप लोगों के ऐप में, जो कंपटीशन Community का ऐप है उसमें this week करके एक सेक्शन आप लोगों को मिलेगा। उस सेक्शन के अंदर में ये सारे पीडीएफ्स आप सभी को मिल जाएंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं नेशनल और इंटरनेशनल current affairs में हमारे पास इस हफ्ते की क्या महत्वपूर्ण हेडलाइंस हैं या फिर महत्वपूर्ण इवेंट्स हैं, कौन सी हमारे पास में महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो, जो हमें जाननी जरूरी हैं। सबसे पहला है नेटो का समिट हुआ है 2024 का। दूसरा है 46वां वर्ल्ड हेरिटेज समिट होने वाला है। तीसरा है इंडिया का पहला ट्रांस शिपमेंट पोर्ट। ये सभी वो चीजें हैं जिनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देखनी है। इसके बाद में हम देखेंगे चर्चित व्यक्ति, ऐसे लोग जो हाल फिलहाल में या फिर बोला जाए जुलाई के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण रहे हैं, उन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली है आपकी रोशनी नडार, दूसरे हैं गौतम गंभीर, तीसरे हैं आपके पास में मसौद पेजेस्कियन, उसके बाद में चौथे नंबर पे आ जाएंगे पीवी सिंधु और अचंत शरद कमल। इसके बाद में हमारे पास में गगन नारंग है और है आपके पास में लैमिनी यमाल। ये सभी वो लोग हैं जो जुलाई के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण बने हुए हैं। फिर हमारे पास में आ जाएंगे प्लेसेस इन न्यूज या फिर चर्चित स्थान, और चर्चित स्थल में सबसे पहला हमारे पास में है राजस्थान। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर एशिया का पहला high speed dedicated railway testing track बन गया है, है ना। देखेंगे आगे क्या है। इसके बाद में हम देखेंगे क्या हमारे पास में कोई महत्वपूर्ण दिवस हैं, रिपोर्ट्स हैं, अवार्ड्स हैं या फिर ऑनर्स हैं। तो बिल्कुल हमारे पास में क्या है, जनरेटिव एआई इनोवेशन का एक पूरा इंडेक्स हमारे लिए क्या किया गया है, रिलीज किया गया है। किसके द्वारा किया गया है, क्यों किया गया है, ये सब चीज देखेंगे। और इसमें इंडिया का जो रैंक लगा है वो क्या लगा है, फिफ्थ रैंक इसमें इंडिया को मिला है। ये सभी हम देखेंगे। आगे चलते हैं, फिर हम देखेंगे हमारे लिए खेल संबंधित हमारी क्या समसामयिकियां हैं। सबसे पहला है ICC player of the month June घोषित किया गया है, player of the month male और फीमेल दोनों ही, उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन देखेंगे। फिर हम देखेंगे कौन सा, एशियन स्क्वॉश डबल्स का चैंपियनशिप हुआ, उसके बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स के बारे में। फाइनली हम देखेंगे इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे का जो टी ट्वेंटी सीरीज है, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इतनी सारी चीजों को देखने के बाद हम पहुंचेंगे हमारे कहां पर कुछ ऐसे विविध तथ्य जो हमारे स्पोर्ट्स, पीपल या फिर प्लेसेस और इवेंट्स के सेक्शन में ना आकर के भी हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, उन्हें हम देखेंगे। जैसे कि मिस एआई विश्व सौंदर्य प्रतियोगिता, दूसरा जोरावर बजाज फ्रीडम 125, ये 125 बाइक है भैया, ये है ना, बजाज फ्रीडम लिखा है तो ये स्वतंत्रता नहीं है, बजाज फ्रीडम 125 क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी देखेंगे। और फिर फाइनली नोमैडिक एलिफेंट के बारे में हम देखेंगे कि आखिर ये नोमैडिक एलिफेंट हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास में जो है वो है आपका इंपॉर्टेंट दिस वीक, यानी कि जो आपका नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे हम क्या बोलते हैं, NATO, North Atlantic Treaty Organization, जो एक क्या है आपका प्रो मिलिट्री अलायंस है, ये प्रो मिलिट्री अलायंस, इसका 2024 में शीर्ष सम्मेलन हुआ था। कहां पर हुआ है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस साल के पूरे साल भर ये आप लोगों के प्रतियोगी परीक्षाओं में आप लोगों से पूछा जाएगा। कहां पर हुआ है ये? ये हुआ है वॉशिंगटन डीसी में। कब से कब तक हुआ है? तो 9 से लेकर के 11 जुलाई 2024 तक ये क्या हुआ है, ऑर्गेनाइज कराया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चंस, डायरेक्ट आंसर्स रट्टा होना चाहिए। अब ये क्या है ये देख लेते हैं। 2024 वॉशिंगटन शिखर सम्मेलन के नाम से इसे जाना जाएगा। 2024 वॉशिंगटन शिखर सम्मेलन के नाम से ये जाना जाता है, जो कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के 32 सदस्यों, उनके साझेदार देशों और यूरोपीय संघ के राष्ट्राध्यक्षों और सरकारों के प्रमुख की बैठक थी। क्या नाम था इसका? वॉशिंगटन शिखर सम्मेलन 2024। कौन-कौन इसमें भाग लिया? उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के 32 सदस्यों के साथ-साथ उनके जो साझेदार देश थे और यूरोपीय संघ के राष्ट्राध्यक्ष थे, इन सभी ने इसमें क्या किया है, पार्टिसिपेट किया है। यानी कि it was a meeting of head of states and head of governments of 32 members of North Atlantic Treaty Organization, their partner countries and European Unions, है ना। इसके बाद में नेटो के बारे में थोड़ा सा हम इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कहां पर? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। And NATO is a political and military alliance of countries from Europe and North America. Its members are committed to protecting each other from any threat. मतलब मैंने बताया ये क्या है आपका प्रो मिलिट्री अलायंस है, और इनका उद्देश्य क्या है, इनके जो सदस्य देश हैं, है ना, उनमें से किसी भी एक पर अगर कोई दूसरा देश हमला करता है जो इसका सदस्य नहीं है, तो ये पूरे के पूरे 32 जो आपके क्या है इसके मेंबर्स हैं, सब मिल करके उस देश के ऊपर में क्या कर देंगे, हमला कर देंगे। इसलिए इसे क्या कहा जाता है, it is a pro military alliance, है ना। ऑफिशियली लेड डाउन ऑन 1949, मतलब 4 अप्रैल 1949 को इसका गठन किया गया था, with signing of North Atlantic Treaty, उत्तरी अटलांटिक संधि के हस्ताक्षर करने के साथ ही 4 अप्रैल 1949 को इस जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी नींव रखी गई थी। Treaty derives its authority from Article 51 of United Nations Charter. मतलब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी जो शक्तियां हैं, इसका जो शक्तियों का आधार है वो कहां से आता है? वो आता है आपके अनुच्छेद 51 से। किसके अनुच्छेद 51 से? संयुक्त राष्ट्र चार्टर के आपके अनुच्छेद 51 से इनको क्या मिलता है, आ, ताकत और आधार प्राप्त होती है। ठीक है, वही सारी इंफॉर्मेशन आपको हिंदी में लिखा हुआ है। अनुच्छेद 51 से किसके अनुच्छेद? संधि आपका संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुच्छेद 51 से अपना अधिकार प्राप्त करती है, जो स्वतंत्र राज्यों के व्यक्तिगत और सामूहिक रक्षा के अंतर्निहित अधिकार की पुष्टि करता है। तो आप लोगों से डायरेक्टली कभी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यूनाइटेड नेशंस का चार्टर का अनुच्छेद 51 किससे संबंध रखता है? 51 जो है किनसे संबंध रखता है? तो ये क्या करता है, व्यक्तिगत या फिर सामूहिक रक्षा के लिए अंतर्निहित अधिकारों की पुष्टि करता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। 46वां विश्व धरोहर समारोह या फिर सम्मेलन, है ना, तो जो ये आपका 46 विश्व धरोहर शिखर सम्मेलन है, इसका जो आपका ऑर्गेनाइज होने वाला है ये 21 से लेकर के 31 जुलाई 2024 तक होने वाला है। कहाँ होने वाला है? Very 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 important, New Delhi में ये होने वाला है, यानी कि भारत के भारत मंडपम अंतरराष्ट्रीय प्रदर्शनी और कन्वेंशन सेंटर जो है आईईसीसी, है ना, जिसे हम शॉर्ट में भारत मंडपम के नाम से जानते हैं, तो ये कहां पर होने वाला है? न्यू दिल्ली में होने वाला है, from twenty first to twenty, thirty first July two thousand twenty four। और ये कहां पर होने वाला है? Bharat Mandapam International Exhibition and Convention Centre. Very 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 important. आप लोगों से कभी भी International Exhibition and Convention Centre of India कहां पर स्थापित है ये पूछा जा सकता है, उसका नाम क्या है ये पूछा जा सकता है। जो विश्व स्तरीय जो भी सम्मेलन होते हैं, एग्जीबिशंस होती हैं, उनको अगर हम भारत में कहीं करते हैं तो वो कहां पर करते हैं? भारत मंडपम पे, है ना। ये एक वर्ल्ड क्लास आपका क्या है, फैसिलिटी है, जहां पर हम अंतरराष्ट्रीय सम्मेलनों को साथ साथ हमारे देश के गौरव जब भी जो भी सम्मेलन होते हैं उन सभी को हम कहाँ करते हैं? भारत मंडपम में। कहां पर है भारत मंडपम? दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। और हाल ही में वहां क्या होने वाला है? छियालीसवां विश्व, अ, आपका छियालीसवां विश्व धरोहर शिखर सम्मेलन यहाँ पर आयोजित होने वाला है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला हमारे पास में है भारत का पहला ट्रांस शिपमेंट पोर्ट। भारत का पहला क्या? ट्रांस शिपमेंट पोर्ट कहां पर यह बनने वाला है? भारत का पहला है, बहुत इंपॉर्टेंट। ये बनने वाला है, बन चुका है तिरुवनंतपुरम केरल में। क्या है ये आखिर, ये ट्रांसशिपमेंट पोर्ट है क्या जो भारत का पहला हम बोल रहे हैं? अडानी समूह का विंजीगम, विंजीगम ये इसका नाम है, अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह। अडानी समूह का विंजीगम अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह देश का पहला अर्ध स्वचालित यानी कि सेमी ऑटोमेटिक, सेमी ऑटोमेटिक क्या है? कंटेनर बंदरगाह है। Very important, it is a container dockyard, है ना। यह डिजाइन, निर्माण, वित्त संचालन और हस्तांतरण मॉडल के साथ सार्वजनिक निजी भागीदारी का एक उदाहरण है। यानी कि it is an example of PPP, public private partnership जो हम पढ़ते हैं, है ना, उसका ये बहुत ही जबरदस्त क्या है, उदाहरण है। और ये किस मॉडल के साथ में है? डिजाइन बिल्ड, है ना, design build finance operate and transfer. तो जैसा कि हम पीपीपी मॉडल में पढ़ते हैं, बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर मॉडल होता है, बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर मॉडल होता है, उसी प्रकार से ये जो आपका, अ, भारत का पहला ट्रांसशिपमेंट है, ये किस प्रकार से है? Design, build, finance, operate and transfer. इस मॉडल पर आधारित ये क्या है आपका पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप।
के द्वारा निर्मित, जिसमें भारत सरकार के साथ में अडानी समूह ने अपने क्या किया है, इस आ, साझेदारी में भाग लिया है और इसने क्या बना दिया है, भारत का पहला ट्रांसशिपमेंट पोर्ट। अब ये ट्रांसशिपमेंट पोर्ट होता ये है, जब विश्व का पूरा का पूरा अगर हम ट्रेड देखें तो जो मैक्सिमम ट्रेड है वो होता है किसके माध्यम से, वाटरवेज के माध्यम से, ओशियानिक रूट्स के माध्यम से। जो बड़े बड़े कंटेनर्स होते हैं जिसमें बहुत ज्यादा क्या लोड होता है, आपका रॉ मटेरियल लोड होता है, फिनिश्ड गुड्स आपके क्या होते हैं, लोड होते हैं, और इन कंटेनर्स को एक देश से दूसरे देश ले जाया जाता है। लेकिन हमारे भारत के साथ में प्रॉब्लम अभी तक ये हो रही थी कि जो बड़े-बड़े कंटेनर शिप्स हुआ करते थे आपके जापान से, चाइना से जो इंडिया आने वाले थे, उन सभी को हम अपने यहाँ पर क्या नहीं कर पाते थे, उनका शिपमेंट नहीं करा पाते थे। मतलब वो उतने बड़े शिप्स को, उतने बड़े कंटेनर शिप्स को हैंडल करने के लिए हमारे पास पोर्ट नहीं थे। हमारे पास जो पोर्ट्स थे वो काफी छोटे-छोटे पोर्ट्स थे, इसलिए हमारा जो 75% ट्रांसशिपमेंट होता था, ट्रांसशिपमेंट कार्गो मतलब जब एक जगह से दूसरे जगह अगर हम लोगों को प्रोडक्ट्स को पहुंचाना है लेकिन वो डायरेक्टली नहीं हो पाता, हमें बीच के किसी क्या यूज करना पड़ता है, बीच के किसी पोर्ट को यूज करना पड़ता है ताकि बड़े कंटेनरों को हम उस पोर्ट में रख सकें और फिर उस पोर्ट से हम छोटे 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 शिप्स के माध्यम से उस कंटेनर के सभी मटेरियल को उनके डेस्टिनेशन पे पहुंचाया जाए। तो ये जो प्रोसीजर बीच में होता है, बड़े आपके कंटेनर वेसल से लेकर के छोटे शिपमेंट से उसको ट्रांसफर कराने का, इसे हम बोलते हैं ट्रांसशिपमेंट। और ये जो ट्रांसशिपमेंट है ये वर्ल्ड ट्रेड में अपना बहुत बड़ा भागीदारी निभाती है। तो इंडिया के पास में बड़े पोर्ट ना होने के कारण एक तो इंडिया में पहुंचने वाले जो प्रोडक्ट थे उनके लिए हम लोगों को ट्रांसशिपमेंट का 75% कहां पर होता था, भारत के बंदरगाहों में होता था, जैसे कि कोलंबो, सिंगापुर और क्लैंग। ये तीन ऐसी जगह हैं जहां पर भारत अपने प्रोडक्ट्स के लिए क्या है, निर्भर करता था ट्रांसशिपमेंट के लिए इन तीन पोर्ट्स पे, कोलंबो, सिंगापुर और आपका क्लैंग, इन तीनों पर। साथ ही भारत के रूट से होते हुए यूरोप तरफ जाने वाले, अमेरिका तरफ जाने वाले, अफ्रीका तरफ जाने वाले जो प्रोडक्ट्स होते थे उनमें भी ट्रांसशिपमेंट के लिए भारत किसके ऊपर डिपेंड था, इन आपके विदेशी बंदरगाहों के ऊपर में। यानी कि अगर जापान से किसी प्रोडक्ट को अमेरिका जाना है और उसका उसका जो रूट है वो इंडिया से होकर के गुजरता है, तो इंडिया से अगर उसने एमओयू साइन कर लिया है कि जापान के जो प्रोडक्ट्स हैं वो पहले इंडिया में उतरेंगे और फिर इंडिया उसे शिपमेंट करेगा कहां पर, अफ्रीका और यूरोपीय देशों में, तो वहां पर भी हमें किन पर डिपेंड होना पड़ता था? ये कोलंबो, सिंगापुर और क्लैंग पर। अब होगा क्या, ये जो ट्रांसशिपमेंट पोर्ट है इसके निर्माण के बाद में जापान से आने वाले, चाइना से आने वाले या किसी भी अन्य देशों से आने वाले बड़े-बड़े जो कार्गो वेसल्स हैं वो हमारे भारत के तिरुवनंतपुरम में उतरेंगे। वहां उन्हें डी कंटेनर किया जाएगा, मतलब वहां से उनके कार्गो को उतारा जाएगा। फिर उन कार्गो को चाहे लैंड रोड से हो, चाहे सी रोड से हो, चाहे एयरवेज से हो, हम क्या करेंगे, उनका ट्रांसशिपमेंट करेंगे। तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है, हमारे जियोपॉलिटिकल, जियो इकोनॉमिक जो हमारा इकोसिस्टम बनने वाला है उसके लिए हम बहुत ज्यादा निर्भर होने वाले हैं किसके ऊपर में, ये जो पहला ट्रांसशिपमेंट पोर्ट है। और इसका नाम क्या है, विजिंगम अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह या फिर विजिंगम इंटरनेशनल सी पोर्ट है। ये कहां पर स्थित है? ये है आपका तिरुवनंतपुरम में। और ये क्या है, इंडिया का पहला ट्रांसशिपमेंट पोर्ट है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वही है ट्रांसशिपमेंट पोर्ट आखिर क्या है? यह एक जटिल आपूर्ति श्रृंखला है। यह एक क्या है, जटिल आपूर्ति श्रृंखला है जिसमें कार्गो या कंटेनर को एक जहाज से दूसरे जहाज तक ले जाना शामिल होता है, जबकि यह अपने अंतिम बंदरगाह तक परागमन में है। मतलब एक जगह से शुरू हुआ है और इसको दूसरे जगह जाना है, लेकिन ये डायरेक्टली नहीं जा सकता है ना, किसी भी कंडीशंस के कारण हो। तो इसे बीच में क्या होना पड़ता है, यहां पर इसे क्या किया जाएगा, आ, कुछ समय के लिए रखा जाएगा। इसका जो कार्गो है उसे यहाँ पर क्या किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा, और फिर यहाँ से छोटे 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 आपके क्या शिप्स के माध्यम से इन्हें फिर यहाँ लेकर जाया जाएगा। तो ये वाला जो प्रोसीजर है इसे ही बोलते हैं क्या हम, ट्रांसशिपमेंट, है ना। Transshipment is a complex supply chain challenge that involves the transshipment of transportation of cargo or a container from one vessel to another while in transit to its final port of discharge. Transshipping commonly happens when cargo can't reach its final destination through a direct route. ठीक है, चलिए अब देखते हैं हमारे पास में कुछ ऐसे चर्चित व्यक्ति रहे हैं जुलाई के दूसरे हफ्ते में जिनके बारे में हमें जानना जरूरी है। सबसे पहले है हमारे पास में कौन, सबसे पहली है हमारी कौन, रोशनी नडार। और ये क्या है आपका जो एच सी एल टेक है, एच सी एल टेक, इसकी प्रेसिडेंट है कौन? रोशनी नडार। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इन्हें फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया गया है, यानी कि फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से इन्हें क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। और इसका नाम क्या है? Chevalier de la Legion d'Honneur, यानी कि Knight of Legion of Honour. इससे इन्हें क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है, जो कहाँ का हाईएस्ट ऑनर है? फ्रांस का। और इन्हें क्यों ये दिया गया है? For her contribution to business and stability, यानी कि उन्हें व्यापार और स्थिरता में उनके योगदान के कारण फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है, जिसे हम बोल रहे हैं क्या? Chevalier de la Legion d'Honneur, Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है, है ना। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन इंपॉर्टेंट हो जाती हैं यहाँ पर? रोशनी नडार। और इन रोशनी नडार के साथ साथ हमारे लिए एक और व्यक्ति इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, और ये हैं हमारे कौन? भारत के प्रधानमंत्री, जिनका नाम है क्या? नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी। ये हाल ही में अपने रशिया और ऑस्ट्रिया के प्रवास में रहे हैं। इन्हें रशिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है ना, यानी कि सर्वोच्च नागरिक सम्मान सम्मान से सम्मानित किया गया है। और इसका नाम क्या है आपका? इसका नाम है Saint Andrew, Saint Andrew the Apostle. है ना। तो इसका नाम क्या है? The order of The order of Saint Andrew the Apostle. ये आपके रशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम है, जिसे हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? ये प्रदान किया गया है आपके नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी को, है ना। तो ये कहाँ का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? रशिया का, रशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और उसी प्रकार जो हमारी रोशनी नडार हैं, उन्हें क्या किया गया है? उन्हें प्रदान किया गया है कहाँ का? फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसे हम बोल रहे हैं Knight of the Legion of Honour, है ना। और ये जो रशिया से सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त हुआ है नरेंद्र मोदी को, इसकी घोषणा कर दी गई थी, अनाउंसमेंट इसका हो गया था 2019 में ही, 2000 में इसे 19 में घोषणा कर दी गई थी, लेकिन मिला कब है ये? सन 2024 जुलाई आठ, 8 जुलाई 2024 को, है ना। और ये हमारे भारत के पहले फर्स्ट पॉलिटिशियन हो गए हैं, भारत के पहले क्या बन गए हैं ये? राजनेता बन गए हैं नरेंद्र मोदी, जिन्हें रशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। आगे चलते हैं, अगला है हमारे पास में गौतम गंभीर, है ना। और ये गौतम गंभीर हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? He has been appointed as new head coach of Indian national cricket team. मतलब भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के क्या बन गए हैं ये? मुख्य कोच नियुक्त किए गए हैं। क्या नियुक्त किए गए हैं? मुख्य कोच नियुक्त किए गए हैं। और इन्होंने राहुल द्रविड़ को क्या कर दिया है? उनका राहुल द्रविड़ की जगह ली है इन्होंने। He has replaced Rahul Dravid. और जो गौतम गंभीर है उनका टेन्योर कब तक रहेगा? जुलाई 2027 तक रहेगा। इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में हमारे पास जो तीसरे व्यक्ति हैं उनका नाम है क्या? मसौद पेजेस्कियन। मसौद पेजेस्कियन। और ये है कौन? He, he is elected as the new president of Iran. ये ईरान के नए राष्ट्रपति बन गए हैं और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बने हुए रहेंगे आगामी एक डेढ़ दो सालों तक कंटिन्यूअसली। तो ईरान के प्रेसिडेंट पर आप लोग अपनी नजरें थोड़ी सी बना करके रखेंगे, क्योंकि he is a cardiac surgeon, साथ में he is a reformist politician. मतलब ये क्या है? रिफॉर्मिस्ट है, ये पुनरुत्थानवादी एक क्या है? राजनेता है, जो ईरान की कुछ दकियानूसी चीजों को बदल करके, रिफॉर्म करके वो क्या करने वाले हैं? मॉडर्निटी के ओर में ईरान को लेके आने वाले हैं। इसके बाद में He has also served as Minister of Health and Medical Education from 2001 to 2005 in the government of Mohammad Khatami. He also served as first deputy speaker of Iran from 2016 to 2020, है ना। तो ये सभी हमारे लिए फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं। 2001 से लेकर के 2005 तक मोहम्मद खातामी के सरकार में इन्होंने स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षक, अ, शिक्षा मंत्री के रूप में काम किया है और 2016 से 2020 तक पहले उपसभापति के रूप में भी काम किया है। इसके बाद में जो हमारे लिए हैं ये बहुत ही ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हैं आपके देश के दो स्टार प्लेयर्स। पहली हैं पीवी सिंधु और दूसरे हैं अचत शरत कमल या फिर ए शरत कमल। और ये दोनों इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि जो पेरिस ओलंपिक होने वाला है अगस्त में, उसके लिए ये दोनों को बनाया गया है भारत के ध्वजारोहक, यानी कि they will be the flag bearers for Indian team in the Paris Olympic. भारतीय दल के पेरिस ओलंपिक के लिए उद्घाटन समारोह के लिए ध्वजारोहक या फिर ध्वजावाहक नियुक्त किए गए हैं। पीवी सिंधु भारत की शुरुआती शटलर हैं, भारत की स्टार शटलर हैं, और ए शरत कमल भारत के स्टार टेबल टेनिस के प्लेयर हैं, है ना। तो पीवी सिंधु कौन है? ये, ये बैडमिंटन प्लेयर हैं, जबकि जो शरत हैं ये कौन है? ये आपके टीटी प्लेयर हैं, टेबल टेनिस, टेबल टेनिस के प्लेयर हैं ये, ठीक है। चलिए इसके बाद में हमारे पास में है गगन नारंग, और गगन नारंग हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इन्हें he has been appointed as India's chief de mission for Paris Olympic, मतलब एक हिसाब से नेतृत्वकर्ता आप मान सकते हैं किनको, गगन नारंग को। इनको पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्या बनाया गया है, भारत के चीफ है ये, चीफ, चीफ डी मिशन बनाया गया है इनको, यानी कि एक हिसाब से क्या बनाया गया है, नेतृत्वकर्ता के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है पेरिस ओलंपिक के लिए। क्या है ये, भारत के एक स्टार निशानेबाज हैं, वह भारत की, भारत की मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम की जगह लेंगे। मतलब पिछली बार जो ओलंपिक हुआ था उसमें चीफ डी मिशन किनको बनाया गया था, एमसी मैरी कॉम को, और इस बार उनको रिप्लेस करके किनको बना दिया गया है, आपके गगन नारंग को, जो भारत के स्टार क्या हैं, शूटर हैं, निशानेबाज हैं, ठीक है। इसके बाद में जो हमारे लिए महत्वपूर्ण म-, व्यक्ति हैं वो है आपकी लामिनी यमल।
लेमिन यामल। ये स्पेन के फुटबॉल खिलाड़ी हैं और ये प्रमुख अंतरराष्ट्रीय टूर्नामेंट जो होते हैं जैसे कि विश्व कप और यूरो कप, प्रमुख अंतरराष्ट्रीय टूर्नामेंट में गोल करने वाले सबसे कम उम्र के फुटबॉल खिलाड़ी बन गए हैं। इनकी उम्र 16 साल और तीन सौ पैंसठ दिन है। तो ये जो है आपके लेमिन यामल, ये कहाँ के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? ये स्पेन के फुटबॉल खिलाड़ी हैं, स्पेन के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। और इन्होंने प्रमुख जो अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल की टूर्नामेंट्स होती हैं जैसे कि वर्ल्ड कप और यूरो कप, वर्ल्ड कप या फिर यूरो कप, इनमें गोल करने वाले सबसे छोटे व्यक्ति या फिर यंगेस्ट प्लेयर होने का क्या बना लिया है, रिकॉर्ड बना लिया है। और ये कितने साल के हैं? 16 साल और तीन सौ पैंसठ दिन के ये व्यक्ति थे जिस दिन इन्होंने गोल किया था। अब तो इनकी उम्र 17 साल की हो गई होगी, ठीक है। उन्होंने स्पेन और फ्रांस के बीच खेले गए सेमीफाइनल मैच में गोल किया। उन्होंने ब्राजील के पेले का रिकॉर्ड तोड़ दिया है जिन्होंने उन्नीस सौ अंठावन में अंठावन के विश्व कप में गोल करके सबसे छोटे उम्र के फुटबॉल खिलाड़ी बन गए थे। उस समय पेले की जो उम्र थी वो कितनी थी? 17 वर्ष और दो सौ उनचालीस दिनों के वो थे, है ना। So he has broken the record of Pele from Brazil, who became the youngest football player to score a goal in 1958 World Cup. He was 17 years and 239 days old at 1958. पर फिलहाल जो आपके लेमिन यमाल हैं उन्होंने क्या किया है, सबसे कम उम्र के फुटबॉल प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने मेजर इंटरनेशनल टूर्नामेंट में क्या किया है, गोल है, ठीक है। इसके बाद हमारे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है आपका प्लेसेस इन न्यूज या फिर चर्चित स्थल। और चर्चित स्थल में हमारे पास आज जो है वो है नावा, जोधपुर मंडला में स्थित है और ये कहां पर है, राजस्थान में। और यहां पर एशिया का पहला विश्व स्तरीय हाई स्पीड समर्पित रेलवे प्रशिक्षण ट्रैक बनाया गया है, जहां पर हम हाई स्पीड रेल्स को क्या कर सकते हैं, इंजन्स को टेस्ट कर सकते हैं, परीक्षण कर सकते हैं, उनकी डिजाइनिंग फेलियर्स और डिजाइनिंग सक्सेस को एग्जामाइन कर सकते हैं। तो आप लोगों से ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, आगामी दो से ज्यादा सालों तक, टू प्लस इयर्स के लिए ये क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट बना रहेगा। तो Asia's first world class high speed dedicated railway testing track.
has been inaugurated in which of the following areas of India? So it has been inaugurated in Nawa district of Jodhpur Mandala of Rajasthan. ठीक है, इतना हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहा है। इसके बाद में हमारे पास में कोई महत्वपूर्ण दिवस, रिपोर्ट, पुरस्कार या सम्मान है क्या? तो बिल्कुल, हाल ही में जनरेटिव एआई इनोवेशन इंडेक्स क्या किया गया है, रिलीज किया गया है। और ये रिलीज किया गया है किस आधार पर? जितने भी देश पूरी दुनिया में है ये अपने अपने देशों में नवाचार कर रहे हैं, किसमें? कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। और ये जो नवाचार करते हैं इनको फिर ये क्या करते हैं, पेटेंट इनका क्या करते हैं, रजिस्टर करवाते हैं। तो सबसे ज्यादा पेटेंट्स रजिस्टर करवाने के लिस्ट में हमारा जो इंडिया है वो पांचवें स्थान पर रहा है। India bags fifth rank in generative AI innovation index. ये अपने टाइप का पहली बार एक क्या निकाला गया है, इंडेक्स निकाला गया है, जो कि किस आधार पर है, on the basis of patents done, on the basis of patents done in the field of artificial intelligence. सबसे ज्यादा पेटेंट्स जो रिकॉर्ड करने का आपका रिकॉर्ड रहा है वो बनाया है किसने, चाइना ने। और इसने कुल मिलाकर 387,210 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पेटेंट्स को अपने नाम किया है। और वहीं जो इंडिया है उसने 1350 पेटेंट्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कराए हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम कहां पर स्टैंड कर रहे हैं चाइना के सामने में। इसने 387,210 इतने इन्होंने क्या कराए हैं, मतलब अगर इसको हम ऐसे समझे 387 के इन्होंने पेटेंट्स कराए हैं, मतलब लगभग तीन लाख सतासी हजार और दो सौ दस पेटेंट्स चाइना ने क्या किए हैं, अपने नाम कराए हैं। और उसके अगेंस्ट में इंडिया ने कितने कराए हैं, कुल मिलाकर के 1350। तो जब तक हमारे देश में रिसर्च एंड डेवलपमेंट बढ़ेगा नहीं तब तक हमारे लिए ये क्या रहेगा, ये आंकड़े बढ़ेंगे नहीं, और ये दुखद है। चलिए आगे देखते हैं।
स्पोर्ट्स में हमारे पास में क्या इंफॉर्मेशन है, ICC player of the month घोषित किया गया है, है ना, जून 2024 के लिए। जून 2024 के लिए आपके ICC player of the month बनाए गए हैं। मेल जो है वो जसप्रीत बुमराह है, फीमेल जो बनाई गई है वो स्मृति मंधाना है। और इसके पहले जो आपके जसप्रीत बुमराह रहे हैं वो टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप हुआ था उसके क्या बने थे, प्लेयर ऑफ द सीरीज भी बनाए गए थे। ये पहली बार होगा जब player of the month male और player of the month female दोनों ही किसी एक देश को मिल रहा है, ऐसा पहली बार हो रहा है। ठीक है, it is for the first time that, uh, both the players male and female category awards have gone to a single nation and which is India. ठीक है, ये वही हिंदी में आप लोगों का क्या है इंफॉर्मेशन है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला जो हमारे पास में है एशियाई स्क्वॉश युगल चैंपियनशिप, यानी कि एशियन स्क्वॉश डबल चैंपियनशिप 2024 हाल ही में Rajiv Gandhi sports arena new Delhi में क्या किया गया था, ऑर्गेनाइज कराया गया था, जिसमें इंडिया ने दो गोल्ड मेडल जीते हैं, दो स्वर्ण पदक जीते हैं। और ये जो स्वर्ण पदक जीता है ये किस किस कैटेगरी में जीता गया है, ऑब्वियसली ये डबल्स का एशियन स्क्वॉश चैंपियनशिप है। इसमें अभय सिंह ने क्या किया है, जोशना चिनप्पा के साथ में और विलावन, अ, सेंथिल कुमार के साथ में क्या कर लिया है, दो आपके गोल्ड मेडल जीत लिए हैं। मतलब अभय सिंह एंड विलावन से Senthil Kumar were crowned the men's double champions and Abhay Singh combined with Joshna Chinappa for mixed doubles. मतलब अभय और जोशना जो हैं, अभय और जोशना, इन्हें मिक्स्ड डबल्स में, मिक्स्ड डबल्स में क्या मिला है, गोल्ड मेडल मिला है। और वहीं जो आपके अभय और कौन है दूसरे, अभय और बिलावन, इन दोनों को मेंस डबल में, मेंस डबल क्या दिया गया है, गोल्ड मेडल दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स, तो जो हमारी भारत की स्टार पहलवान है, है ना, अ, आपकी विनेश फोगाट ये स्पेन में रहकर अपने पेरिस ओलंपिक्स की क्या कर रही हैं, तैयारी कर रही हैं। और इसी के साथ में उन्होंने स्पेन, स्पेन का ग्रैंड प्रिक्स चैंपियनशिप खेला, जो स्पेन का सबसे बड़ी प्रतियोगिता होती है रेसलर की, और वहां पर इन्होंने क्या जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है 50 किलोग्राम विमेंस कैटेगरी में। मतलब इन्होंने स्पेन में रह करके पेरिस ओलंपिक्स की तैयारी करते हुए स्पेन के राष्ट्रीय खेल में सबको हरा दिया है और इन्होंने क्या जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है। इसके बाद में अगला जो हमारा है, इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे की टी ट्वेंटी सीरीज चल रही है जो पांच मैचों की होने वाली है, और इसमें इंडिया ने तीसरा मैच जीतकर दो एक से क्या कर लिया था, बढ़त बना ली, बना ली थी, है ना। With this win, India became the first country with more than 150 wins in two T20 matches. मतलब आज तक के इतिहास में टी ट्वेंटी का जो फॉर्मेट होता है क्रिकेट में, उसमें सबसे ज्यादा मैच जीतने का रिकॉर्ड बना लिया है किसने, इंडिया ने। और ये कितने मैचेस हैं, 150 प्लस मैचेस, 150 प्लस सर्वाधिक मैचेस जीतने का रिकॉर्ड किसने बना लिया है, इंडिया ने बना लिया है। और कैसे बना लिया है, इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे की तीसरी मैच को जीतने के बाद में इसने ये एक क्या बना दिया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है या फिर सेट कर लिया है। अब कुछ हम विविध तथ्य हमारे देख लेते हैं। Miss AI world beauty contest, हाल ही में पूरी विश्व में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से बनाई गई सुंदरियों का एक क्या हुआ है, सौंदर्य प्रतियोगिता आयोजित कराई गई है, जिसमें आपके एआई जनरेटेड मोरक्को स्टाइल के इन्फ्लुएंसर यानी कि मोरक्को के एआई मॉडल केंजा लैली ने ये जो आपका ब्यूटी कॉन्टेस्ट था, सौंदर्य प्रतिस्पर्धा थी, इसे जीत लिया है। हालांकि ये कोई वास्तविक महिला नहीं है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ताकत को शोकेस करने के लिए क्या किया गया था, सौंदर्य प्रतियोगिता आयोजित की गई थी, जिसमें लगभग आठ से दस देशों के आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट रूप से बनाए हुई जो मॉडल्स हैं उनकी सौंदर्यता का क्या हुआ, इसमें प्रतियोगिता ऑर्गेनाइज कराई गई थी, जिसमें मोरक्को की केंजा लाइली जीत गई हैं, है ना। And she has unveiled as the world's first world's first AI beauty pageant.
और she has defeated more than 1500 computer generated models. It was first of its kind beauty contest, पहली बार ऐसा हुआ। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि भारत से भी एक एआई मॉडल इसमें क्या करी थी, पार्टिसिपेट करी थी, और इनका नाम था क्या, ज़ारा शतावरी। और ये टॉप टेन में पहुंचने वाली एक क्या बन गई थी, एआई मॉडल बन गई थी, है ना। तो ज़ारा शतावरी जो है भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली एआई इन्फ्लुएंसर ने प्रतियोगिता में शीर्ष दस में क्या बना लिया था, अपना जगह बना लिया था। और मोरक्को की केंजा लैली ने क्या किया है, आ, ये पूरा का पूरा जो आपका कॉन्टेस्ट था उसे जीत लिया है। चलिए आगे चलते हैं। कुछ हमारे पास विविध में दूसरा है जोरावर। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जोरावर आखिर क्या है। वन डे एग्जाम्स में कुछ ऐसे फैक्ट्स आ जाते हैं जो आउट ऑफ द बॉक्स होते हैं, उनमें से एक है ये जोरावर क्या है, है ना। आउट ऑफ द बॉक्स भी वैसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो या तो भारत में पहली बार, विश्व में पहली बार, छत्तीसगढ़ में पहली बार, इस प्रकार के जो फैक्ट्स होते हैं उनको ही आपको क्या करता है, out of the box type के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कायदे से वो बहुत ज्यादा आउट ऑफ द बॉक्स नहीं होते, आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। तो जोरावर क्या है, ये it is India's first indigenously build light tank with panoramic sight and laser range finder. यानी कि जो जोरावर है वो पेनोरमिक साइट और लेजर रैंक फाइंडर के साथ भारत का पहला स्वदेशी रूप से निर्मित लाइट टैंक है या फिर हल्का टैंक है। तो एटलीस्ट आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि जोरावर भारत में स्वदेशी रूप से निर्मित एक क्या है, टैंक है, जिसका यूज हम कहाँ करेंगे, बैटल फील्ड में करेंगे। ठीक है, कैसा है ये, लाइट टैंक है, हल्का टैंक है। ठीक है, अगला देखिए बजाज फ्रीडम 125। भारत ने हाल ही में पूरी दुनिया में एक कीर्तिमान रच दिया है। भारत ने पूरे विश्व में पहली ऐसी मोटरसाइकिल लॉन्च कर दी है जो सीएनजी यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस पर चलेगी। और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस मतलब मोस्टली मीथेन CH4 जो होता है आपका, वो होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, संपीड़ित प्राकृतिक गैस का उपयोग करने वाली दुनिया की पहली मोटरसाइकिल बन गई है। कौन सी? बजाज फ्रीडम 125। और पूरी दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो हमारा भारत महान देश बन गया है। क्या? पूरी दुनिया का पहला देश जिसने मोटरसाइकिल को भी अब सीएनजी से क्या करेगा, ये चलाएगा।
सीएनजी क्या होता है? मुख्य रूप से मीथेन गैस होता है CH4, जिसमें अन्य हाइड्रोकार्बन्स भी होते हैं जैसे कि ethane C2H6, propane C3H8, butane C4H10। हमको पता होगा जब हम हाइड्रोकार्बन्स पढ़ते हैं तो CnH2n plus two ये होता है फॉर्मूला आपका किनका, हाइड्रोकार्बन्स में। ठीक है, ये सारी चीजों को मैं छोड़ता हूं आपके केमिस्ट्री वाले टीचर के लिए। हम लोग आगे बढ़ते हैं क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, current affairs. तो यहाँ पर हमारे पास में तीसरी जो चीजें हो जाएंगी वो है क्या आपका नोमैडिक एलिफेंट। अब ये नोमैडिक एलिफेंट क्या है? ये भारत और मंगोलिया का संयुक्त सैन्य अभ्यास है जिसे हम क्या नाम से जानते हैं, मोंगो नोमैडिक एलिफेंट 2024। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप लोगों को ये पता होना चाहिए, अगर कभी वाइल्डली आपसे पूछ लिया व्हाट इज नोमैडिक एलिफेंट, तब आप ये ना बोले कि सफेद कलर का अफ्रीकी हाथी है, है ना। आप लोगों को पता होना चाहिए ये क्या है, एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है किसके किसके बीच में, भारत और मंगोलिया के बीच में। कब से ऑर्गेनाइज कराया गया था? 2 जुलाई से लेकर के ये दो हजार, अ, ग्यारह जुलाई 2024 तक में इसे क्या कराया गया था, ऑर्गेनाइज कराया गया था। तो जुलाई महीने के दूसरे हफ्ते में यानी कि 7 जुलाई से लेकर के 13 जुलाई तक के लिए हमारी जो महत्वपूर्ण समसामयिकी थी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की, उसको हमने क्या कर लिया है, डील कर लिया है। कल हम इसके ऊपर कोशिश करेंगे बहुविकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए। तब तक आप हमारे चैनल में बने रहेंगे, अपने करंट अफेयर की जर्नी में एक्सेल करेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।